आज की current affair video का फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वालिटी ऑफ लाइफ रिपोर्ट 2024 में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया है? इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की रैंकिंग क्वालिटी ऑफ लाइफ में 52 नंबर पे है। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। भारत की रैंकिंग बहुत ख़राब है, इतनी ख़राब है कि भारत जो है सेकंड लास्ट नंबर पे आया है इस रैंकिंग में। चलिए थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। अगर हेल्थ केयर कैटेगरी की बात करें तो भारत का रैंक जो है फोर्टीन्थ है, जो कि अच्छी रैंकिंग है, बट लाइफ क्वालिटी में भारत की रैंकिंग 52 है, जो कि सेकंड लास्ट है। भारत की हेल्थ केयर अचीवमेंट्स अच्छी हैं, पर वायु गुणवत्ता जो है बहुत निचले स्थान पर है। वायु गुणवत्ता के मामले में भारत 53 नंबर पे है, इसी कारण इसकी रैंकिंग जो है क्वालिटी ऑफ लाइफ रिपोर्ट में भी नीचे आई है। 2024 क्वालिटी ऑफ लाइफ में सर्वश्रेष्ठ स्थान किस देश ने हासिल किया है, ये भी आपको याद रखना है। ये हासिल किया है स्थान स्पेन ने। लगातार तीन वर्षों से ये शीर्ष पे है। टॉप टेन कंट्रीज के बारे में भी थोड़ा आगे देखेंगे। इस रिपोर्ट को किस बेसिस पे प्रिपेयर किया जाता है, तो जीडीपी भी होती है, इसके अलावा सुरक्षा, स्वास्थ्य सेवा और सामाजिक सुविधाएं कितनी किस देश में उपलब्ध हैं, इसी के बेसिस पे लोग वहां रहना पसंद करते हैं। भारत की रैंकिंग है क्वालिटी ऑफ लाइफ में 52 और अगर हेल्थ केयर सेंटर की बात करें तो भारत फोर्टीन्थ नंबर पे है। वायु गुणवत्ता के मामले में भारत 53 नंबर पे है। टॉप टेन कंट्रीज़ कौन-कौन सी रही हैं, चलिए देखते हैं। देखिए ये टॉप टेन कंट्रीज़ हैं। स्पेन नंबर वन पे है, सेकंड ऑस्ट्रिया है। ऑस्ट्रिया और ऑस्ट्रेलिया में डिफरेंस है, दोनों अलग कंट्री हैं। ऑस्ट्रिया ने सेकंड नंबर लिया है। ये शॉकिंग है कि मिडिल ईस्ट की टू कंट्रीज़ ने टॉप टेन में अपना स्थान बनाया है। यूएई थर्ड नंबर पे और कतर जो है फोर्थ नंबर पे है। बाकी आप देख सकते हैं यूरोपियन मैक्सिमम कंट्रीज यूरोपियन हैं जिन्होंने टॉप टेन में अपना स्थान हासिल किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, दुनिया के पहले एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र का उद्घाटन कहां पर किया गया? हाल ही में दुनिया के पहले एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र और प्रजनन केंद्र का उद्घाटन उत्तर प्रदेश में किया गया है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। चलिए थोड़ा डिटेल में देखते हैं। ये दुनिया का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र है। ये उत्तर प्रदेश के महाराजागंज में बनाया गया है। अगर आपसे राज्य पूछा जाए तो उत्तर प्रदेश और पर्टिकुलर स्थान भी पूछा जा सकता है। जटायु संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र इसका नाम रखा गया है। इस केंद्र की स्थापना जो है उत्तर प्रदेश वन विभाग ने बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के मदद से की है। आईयूसीएन स्टेटस अगर किंग गिद्ध का देखें तो बहुत ही गंभीर रूप से ये संकटग्रस्त है, इसीलिए ये कदम जो है केंद्र सरकार द्वारा उठाया गया है। टोटल लागत की बात करें तो 2.8 करोड़ रुपए की लागत से इसे बनाया गया है और 1.5 हेक्टेयर भूमि तक ये फैला हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हरित हाइड्रोजन के दूसरे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? इंपॉर्टेंट है, दूसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ है और इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। हरित हाइड्रोजन का दूसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन था ये। ये तीन दिवसीय सम्मेलन था जो कि 11 से 13 सितंबर तक नई दिल्ली में भारत मंडप में आयोजित किया जा रहा है।
भारत ने हरित हाइड्रोजन उत्पादन को प्रोत्साहन देने के लिए 2023 में राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन शुरू किया था। डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में बन जाते हैं। जैसे क्वेश्चन बन सकता है, राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन की शुरुआत कब की गई थी? तो डेट आपको याद रखनी है 4 जनवरी 2023 में। मिशन का लक्ष्य क्या है? 2030 तक 5 बिलियन ट्रिलियन टन जो है हर वर्ष हरित हाइड्रोजन का उत्पादन कर सके भारत। हरित हाइड्रोजन मिशन की अवधि है 2023-24 से 2029-30 तक। मिशन का कुल व्यय जो है वो है 19,744 करोड़ रुपीस। आपको कुल लागत और इसकी समय अवधि याद रखनी है, कब इस मिशन को शुरू किया गया था और इस मिशन का लक्ष्य क्या है। ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से बन जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास अल नजाह 2024 का आयोजन किया जा रहा है? अल नजाह ये युद्ध अभ्यास भारत और ओमान के बीच आयोजित किया जाता है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। इस युद्ध अभ्यास का 2024 का संस्करण ओमान में ही आयोजित किया जा रहा है। इससे पहले 2022 में ये युद्ध अभ्यास दोनों देशों के बीच हुआ था, तब 2022 में ये आयोजित हुआ था भारत में। चलिए थोड़ा सा और डिटेल में इस युद्ध अभ्यास के बारे में देखते हैं। ये युद्ध अभ्यास दोनों देशों की सेना के बीच होता है और इसका आयोजन जो है वो 13 से 26 सितंबर तक किया जाएगा ओमान में। ओमान के सलाहल में इसका आयोजन किया जा रहा है। पांचवां संस्करण है ये इस युद्ध अभ्यास का। इस युद्ध अभ्यास की शुरुआत 2015 में की गई थी। दोनों देशों की थल सेनाओं में ये अभ्यास किया जाता है। हर दो साल में ये आयोजित किया जाता है। भारत और ओमान के बीच युद्ध अभ्यास होता है। ध्यान रखिएगा किस देश के बीच कौन सा युद्ध अभ्यास होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं। चौथा संस्करण जो था इस युद्ध अभ्यास का वो भारत के राजस्थान में आयोजित किया गया था 2022 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा हाल ही में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के किस चरण को मंजूरी दी गई है? प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना इसके चौथे चरण को मंजूरी जो है हाल ही में ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा दी गई है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। क्या है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे और देखेंगे कि चौथे चरण में क्या-क्या लक्ष्य जो हैं इस योजना के तहत रखे गए हैं। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के चौथे चरण की अवधि है 2024-25 से 2028-29 तक, पाँच वर्षों तक इस योजना की अवधि है। टोटल व्यय जो है 17,125 करोड़ रुपए इस पे किया जाएगा। इसका मुख्य लक्ष्य है बासठ हज़ार पाँच सौ किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण करना और इससे पच्चीस हज़ार ग्रामीण गांवों को एक दूसरे से जोड़ा जाएगा। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो इसकी शुरुआत की गई थी 25 दिसंबर 2000 को। इस योजना का द्वितीय चरण 2013 में शुरू किया गया था, जिससे 50,000 किलोमीटर सड़क, सड़कों का निर्माण किया गया। इसका तृतीय चरण दिसंबर 2019 में शुरू किया गया और इसका लक्ष्य था एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर सड़क का निर्माण करना। और अभी 2024 में इसके चौथे संस्करण को मंजूरी मिली है, जिसका लक्ष्य है बासठ हज़ार पाँच सौ किलोमीटर सभी मौसमों वाली सड़कों और पुलों का निर्माण करना। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। Thanks for watching.